नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बंगाल में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव के लिए सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका। पश्चिम बंगाल में वर्ष 2021 में होने वाले विधानसभा चुनाव स्वतंत्र एवं निष्पक्ष तरीके से संपन्न कराने का केंद्र, राज्य सरकार और निर्वाचन आयोग को निर्देश देने के लिए उच्चतम न्यायालय में एक जनहित याचिका दायर की गई है। कहा गया है कि बंगाल में नागरिकों के मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है। याचिका में पश्चिम बंगाल में सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस के प्रतिद्वंदियों और कथित राजनीतिक कार्यकर्ताओं की कथित हत्याओं की केंद्रीय जांच ब्यूरो से जांच कराने सहित कई राहत देने का अनुरोध न्यायालय से किया गया है। एनपीए खाताधारी किसानों को ऋण माफी का नहीं मिलेगा लाभ। झारखंड के किसानों के लिए क्रिसमस से पहले Hemant Soren सरकार ने पचास हजार रुपये तक के कृषि ऋण माफ करने की घोषणा कर दी है। बता दें, बुधवार को कृषि ऋण माफी योजना के तहत सरकार ने पचास हजार रुपये तक का कर्ज माफी करने की घोषणा की। ऋण माफी की यह पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी, इसमें कोई पदाधिकारी शामिल नहीं होगा। बता दें, खास बात यह है कि एनपीए खाताधारी किसानों को ऋण माफी योजना का लाभ नहीं मिलेगा। अगर उन्हें यह लाभ लेना है तो उन्हें अपने खाते को दोबारा लेन देन शुरू करना होगा। हेमंत सरकार के मंत्री आलमगीर आलम के खिलाफ झारखंड हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है। याचिकाकर्ता शिवशंकर शर्मा ने याचिका में मंत्री और जिला परिषद के अभियंताओं पर टेंडर में अनियमितता बरतने का आरोप लगाया है। कहा गया है कि अधिकारी और मंत्री की मिलीभगत से नियम की अनदेखी कर अपने चहेते को टेंडर दिया जा रहा है। शिवशंकर ने याचिका में कहा है कि टेंडर देने में बड़ी राशि का लेन देन किया जा रहा है। उन्होंने इस मामले की एसीबी से जांच कराने का आग्रह किया है। नए साल के स्वागत के लिए लोगों में उत्साह। नए साल के स्वागत की तैयारियां होने लगी है। पर्यटन और पिकनिक स्पॉट पर लोग पहुंचने लगे हैं। इसे देखते हुए पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था की तैयारी पूरी कर ली है। सभी पिकनिक स्पॉट पर पर्याप्त संख्या में स्टैटिक्स फोर्स प्रतिनियुक्त किया गया है। सभी जगहों पर मजिस्ट्रेट भी लगा दिए गए हैं। बता दें, बुधवार को एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने सभी थानेदारों को उनके इलाकों के पर्यटन स्थलों पर सुरक्षा बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। सभी पार्कों, डैम, पर्यटन स्थलों के इर्द गिर्द स्टैटिक फोर्स की प्रतिनियुक्ति की गई है। गरीबों को सामाजिक सहयोग व सुरक्षा देना हम सबकी जिम्मेदारी, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि कोरोना वैश्विक महामारी और ठंड के इस मौसम में गरीब, जरूरतमंद और निराश्रितों को मदद करना हम सभी का कर्तव्य है। ऐसे वर्ग के लोगों के लिए ठंड का मौसम काफ़ी पीड़ादायक होता है। इन्हें सामाजिक सहयोग एवं सुरक्षा देना हम सबकी जिम्मेदारी है। जरूरतमंदों को आवश्यकता अनुरूप साधन उपलब्ध कराने हेतु राज्य सरकार प्रतिबद्ध है।
कैबिनेट की बैठक में तिरसठ प्रस्तावों को मंजूरी। एनसीसी की नौसेना इकाई का स्थापना किया गया। बस टर्मिनल के विकास पर पूर्ण विकास के लिए प्रस्तावित निजी भागीदारी को मंजूरी दी गई। आयुष का रिक्त पदों पर सभी कोटे के अभ्यर्थियों को नियुक्ति के लिए अधिकतम आयु सीमा एक बार के लिए छूट प्रदान किया गया, जिसके तहत 45 साल की महिला और सैंतालीस साल के एससी एसटी के अभ्यर्थियों को मंजूरी दी गई। झारखंड नगर पालिका जन अधिकार जन सहयोग नियमावली के गठन को मंजूरी दी गई। नगर विकास विभाग क्षेत्रीय प्राधिकार का संशोधन को मंजूरी दी गई। इसके तहत नगर विकास विभाग जमीन का अधिग्रहण कर अपना काम कर सकेगी। चिट फंड को लेकर सीबीआई द्वारा दर्ज केस को लेकर विशेष न्यायिक दंडाधिकारी के दो अलग कोर्ट रांची में खोलने की मंजूरी दी गई, जो पूरे झारखंड के केस का सुनवाई कर सकेगा। यूनिवर्सिटी के स्नातकोत्तर और अंगीभूत विश्वविद्यालयों के लिए घंटी आधारित का अवधि विस्तार 31 मार्च 2021 तक के लिए दिया गया। झारखंड मोटरयान निरीक्षक नियुक्ति, प्रोन्नति और सेवा की अन्य शर्तों के लिए 2020 के लिए स्वीकृति। लाभ प्रबंधन बावन सौ रुपये प्रति वर्ष सृजन के लिए वन पर्यावरण विभाग और ग्रामीण विकास विभाग द्वारा संयुक्त रूप से लाभ उत्पादन 12 लाख परिवार को मिलेगा। झारखंड कम्युनिकेशन टावर और पॉलिसी 2015 में आंशिक संशोधन किया गया। पीएम आवास योजना शहरी के तहत रांची में कमजोर वर्ग वालों के लिए आवास निर्माण को मंजूरी दी गई, जिसके तहत 1008 आवास बनेगा। झारखंड निजी सुरक्षा नियमावली का गठन किया गया, जिसके तहत गाड़ियों में कैश वैन ले जाने वालों के लिए नया नियम बनाया गया है। एनआईए के लिए स्पेशल थाना रांची के धुरवा में बनाया जाएगा। झारखंड के एससी एसटी बच्चों को विदेशों में पढ़ने के लिए 10 प्रतिभावान छात्रों का चयन किया जाएगा, जिसके तहत विदेशों के चयनित विश्वविद्यालयों में पढ़ने का सारा खर्च सरकार उठाएगी। झांसा के कुल 1517 पदों का पुनर्निर्धारण 1407 पद बचे हैं। ग्रामीण विकास विभाग के तहत पीएमजीएसवाई योजना के लिए संविदा पर नियुक्त इंजीनियरों को अवधि विस्तार दिया जाएगा। इक्कीस ग्रामीण जलापूर्ति योजनाओं के लिए एक सौ छियानवे करोड़ रुपए ऋण की मंजूरी। झारखंड में 202 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से बयासी, बोकारो छः, चतरा चार, देवघर दो, धनबाद चौबीस, दुमका छः, पूर्वी सिंहभूम बीस, गढ़वा दस, गुमला चार, हजारीबाग एक, जामताड़ा दो, खूंटी एक, कोडरमा सात, लातेहार तीन, लोहरदगा एक, पलामू नौ, रामगढ़ सोलह, साहिबगंज एक, सिमडेगा दो, पश्चिमी सिंहभूम एक मिले हैं। असिस्टेंट टाउन प्लानर की नियुक्ति के लिए छह से आठ जनवरी को साक्षात्कार। नगर विकास विभाग में असिस्टेंट टाउन प्लानर के सतहत्तर पदों पर नियुक्ति के लिए अगले साल छह से आठ जनवरी तक साक्षात्कार होगा। झारखंड लोक सेवा आयोग ने इससे पहले पाँच से सात जनवरी तक अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्रों की जांच के लिए बुलाया है। आयोग द्वारा इसके लिए कॉल लेटर अलग से नहीं भेजा जाएगा। अभ्यर्थी इसे आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे।
वर्तमान झारखंड सरकार के प्रथम वर्षगांठ के उपलक्ष्य में राज्य स्तरीय एवं जिला स्तरीय कार्यक्रम के आयोजन के लिए उपायुक्त रमेश घोलप की अध्यक्षता में विभिन्न विभागों के पदाधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की गई। उन्होंने बताया कि जिला स्तरीय कार्यक्रम समाहरणालय परिसर में आगामी 29 दिसंबर को आयोजित की जाएगी। राज्य एवं जिला स्तर पर आयोजित कार्यक्रमों में योजनाओं का शिलान्यास, उद्घाटन, परिसंपत्तियों का वितरण एवं अन्य गतिविधियों के आयोजन से संबंधित समीक्षा की। गोड्डा जिला प्रशासन एवं अदानी के सहयोग से आईआईटी की फ्री कोचिंग। गोड्डा जिला प्रशासन ने गोड्डा जिला के आर्थिक रूप से कमजोर और मेधावी छात्रों को आने वाले नए साल की शानदार सौगात देते हुए सरकारी स्कूलों के बच्चों को आईआईटी की निःशुल्क कोचिंग कराने का मौका प्रदान किया है। बुधवार को उपायुक्त भोर सिंह यादव, उप विकास आयुक्त अंजलि यादव तथा एसडीओ ऋतुराज की मौजूदगी में ज्ञानोदय कोचिंग क्लास की विस्तृत जानकारी गोड्डा प्लस टू स्कूल में आयोजित कार्यक्रम में दी गई। जिला प्रशासन के दिशा निर्देश पर अदानी फाउंडेशन एवं चलाए जा रहे ज्ञानोदय स्मार्ट क्लास कार्यक्रम को एक कदम आगे बढ़ाते हुए आईआईटी जेई के लिए फ्री कोचिंग क्लास शुरू किया जा रहा है। मजदूर किसान एक साथ मिलकर लड़ेंगे सरकार से। बोकारो इस्पात कामगार यूनियन के सदस्यों ने किसान आंदोलन के समर्थन में बुधवार को दोपहर के भोजन का त्याग करते हुए शाम को सेक्टर चार गांधी चौक से कैंडल मार्च निकाला। इस दौरान यूनियन के महामंत्री रामाश्रय प्रसाद सिंह ने कहा कि देश में अब मजदूर और किसान अपने अधिकारों के लिए एक साथ मिलकर लड़ेंगे। उन्होंने मांग किया कि मोदी सरकार काला कृषि कानून को अविलंब वापस ले। साठ एकड़ जमीन का फर्जी दस्तावेज तैयार करने वाले दो गिरफ्तार। रांची पुलिस ने 60 एकड़ जमीन का फर्जी डीड तैयार कर उस जमीन को बेचने के आरोप में दिलीप और संजय को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। बता दें, दोनों ने फर्जी डीड तैयार कर दाखिल खारिज भी करा लिया था। दोनों के खिलाफ वर्ष 2017 में मामला दर्ज हुआ था। पुलिस ने जांच पूरी की तो दोनों आरोपी दोषी पाए गए और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। होटवार जेल के कैदियों से मिल सकेंगे परिजन। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा के कैदियों को अपने परिजनों से मिलने पर लगी रोक हटेगी। बता दें, कोरोना संक्रमण को देखते हुए हुए मार्च अप्रैल से किसी भी बाहरी व्यक्ति को कैदियों से मिलने पर रोक लगा दी गई थी। यहां तक कि कैदियों को अपने परिजनों से मिलने पर भी रोक लगा दी गई थी। अब जबकि कोरोना संक्रमण नियंत्रण में है, ऐसे में कैदियों से मिलने पर लगी प्रतिबंध हटाने की तैयारी चल रही है। चतरा पुलिस तेईस मवेशियों को बरामद किया। झारखंड के चतरा जिला पुलिस ने पशु तस्करों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। बता दें, तेईस पशुओं के साथ तीन तस्करों को गिरफ्तार किया है। साथ ही तस्करी में प्रयुक्त तीन पिकअप वैन को भी जब्त कर लिया गया है। पुलिस अधीक्षक ऋषभ कुमार झा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर यह कार्रवाई की गई है। चतरा एवं सिमरिया में बनेगा mega cold storage plant. Chatra एवं सिमरिया प्रखंड में मेगा कोल्ड स्टोरेज प्लांट की स्थापना की जाएगी। यह निर्णय बुधवार को उपायुक्त दिव्यांशु झा की अध्यक्षता में संपन्न हुई। विशेष केंद्रीय सहायता की जिला स्तरीय समिति की बैठक में लिया गया।
कालाजार उन्मूलन के लिए एक्शन प्लान बनाकर एक माह में प्रस्तुत करें, प्रखंडवार मरीजों की जानकारी उपलब्ध कराए। ये बातें साहिबगंज उपायुक्त रामनिवास यादव ने बुधवार को कलेक्ट्रेट के कार्यालय प्रकोष्ठा में स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा करते हुए कही। बता दें, उपायुक्त ने कालाजार की समीक्षा की। बताया गया कि साहिबगंज जिले में 43 केस हैं। डीसी ने घर घर जाकर कालाजार का सर्वे करने का निर्देश दिया। उनतीस दिसंबर को आजसू पार्टी विश्वासघात दिवस के रूप में मनाएगी। आजसू पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में बुधवार को जिला प्रभारियों की बैठक आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने की। बैठक में वर्तमान सरकार की चुनावी घोषणाओं एवं सरकार के द्वारा किए गए कार्यों का मूल्यांकन किया गया। साथ ही राज्य में संगठन को और मजबूत करने को लेकर चर्चा की गई। इस दौरान बैठक में कई निर्णय लिए गए। इसमें 29 दिसंबर को विश्वास मत के साथ विश्वासघात दिवस के रूप में मनाया जाएगा, जिसके तहत सभी जिला मुख्यालयों में जन पंचायत आयोजित करेगी। मंदिर प्रवेश करने से पहले मास्क का उपयोग अवश्य करें, देवघर उपायुक्त। देवघर उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री ने बुधवार को विधि व्यवस्था और सुरक्षा व्यवस्था के साथ मंदिर प्रांगण में कोविड नियमों के अनुपालन को लेकर मंदिर प्रांगण का निरीक्षण किया। इस दौरान उपायुक्त ने देवतुल्य श्रद्धालुओं के साथ मंदिर प्रांगण में उपस्थित पुरोहित समाज के लोगों से अपील करते हुए कहा कि वर्तमान में कोरोना संक्रमण का खतरा बना हुआ है, ऐसे में मंदिर प्रांगण में प्रवेश करने से पहले हाथों की सफाई और मास्क का उपयोग अवश्य करें। गिरिडीह से छह साइबर अपराधी गिरफ्तार। गिरिडीह पुलिस द्वारा लगातार साइबर क्राइम के खिलाफ की जा रही कार्रवाई में पुलिस को सफलता प्राप्त हो रही है। बता दें, इस क्रम में साइबर डीएसपी संदीप सुमन के नेतृत्व में गठित पुलिस टीम ने मुफस्सिल थाना क्षेत्र के सिहोडीह से छह साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। इसकी जानकारी प्रशिक्षु आईपीएस हरीश बिन ने दी। हजारीबाग में आदिवासी छात्रा के साथ दुष्कर्म। हजारीबाग में आदिवासी छात्रा के साथ दुष्कर्म का एक मामला प्रकाश में आया है। बता दें, कटकम दाग थाना क्षेत्र के हारम गांव के खीरागढ़ा गांव की ग्यारहवीं की छात्रा ने जेएस हाई स्कूल पुंदरी के प्रधानाध्यापक आदित्य कुमार पर दुष्कर्म करने का आरोप लगाया है। पीड़िता ने आरोप लगाया कि पिछले एक नवंबर को किताब देने के बहाने प्रधानाध्यापक ने उसे घर पर बुलाया, मिठाई में नशे की दवा डालकर उसे खिलाया गया और बेहोश होने पर उसके साथ दुष्कर्म किया। सेना और पुलिस में नहीं हो सका बहाल तो पुनई उरांव ने उठाया था हथियार। रांची से 15 किलोमीटर दूर हुई पुलिस मुठभेड़ में दो लाख का इनामी पीएलएफआई का area commander Punai Oraon army और पुलिस से जुड़कर देश सेवा करना चाहता था। परिजनों ने बताया कि वह आर्मी और झारखंड पुलिस की बहाली रैली में भी शामिल हुआ था, लेकिन सेना और पुलिस में बहाल नहीं होने पर उसने उग्रवादी संगठन पीएलएफआई से जुड़कर हथियार उठा लिया। बता दें, बेरोजगारी के कारण उसने ऐसा कदम उठाया।
देवघर से ग्यारह साइबर गिरफ्तार। प्रशिक्षु आईपीएस कपिल चौधरी व साइबर डीएसपी मंगल सिंह जमुदा की अगुवाई में साइबर थाना की पुलिस ने कई थाना क्षेत्रों में छापा मारकर ग्यारह साइबर अपराधी को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने इनके पास से बड़ी संख्या में मोबाइल, सिम, एटीएम कार्ड व पासबुक सहित एक लाख से अधिक नकदी भी बरामद की है। स्कूली बच्चों को अब मिलेगा चना व गुड़। सरकारी विद्यालयों में पढ़ने वाले बच्चों को कुपोषण से बचाने के लिए सरकार ने एक और पहल शुरू की है। इसके तहत बच्चों को अतिरिक्त पोषण के लिए अब चना और गुड़ देने का निर्णय सरकार ने लिया है। बता दें, गिरिडीह सहित झारखंड के बारह जिलों का इसके लिए चयन किया गया है। झारखंड सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के निदेशक ने पत्र जारी किया है, जिसके अनुसार गिरिडीह के अलावा खूंटी, लातेहार, धनबाद, लोहरदगा, कोडरमा, दुमका, सिमडेगा, चतरा, गोड्डा, पश्चिमी सिंहभूम, गिरिडीह और पाकुड़ का चयन किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.